फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द के बारे में। बहुत कॉमन सवाल है, सब लोग पूछते हैं कि मुझे पीरियड्स में पेन क्यों होता है। तो इस पूरे वीडियो में आज हम जानेंगे कि पीरियड्स के दौरान होने वाले कारण क्या है, उनका इलाज क्या है और उनका पता कैसे लगाया जा सकता है कि मुझे कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि पीरियड्स में पेन होता क्यों है। जनरली पीरियड्स के दौरान हार्मोनल चेंजेस होते हैं और कुछ ऐसे केमिकल्स बॉडी में रिलीज़ होते हैं कि जो बच्चेदानी को सिकोड़ने का काम करते हैं, जो यानी कि जो क्रैम्प्स लाते हैं। क्रैम्प्स आने के कारण ही पेन होता है और ये जो केमिकल है उसका नाम होता है प्रोस्टाग्लैंडिन्स। तो प्रोस्टाग्लैंडिन का लेवल जब बॉडी में बढ़ता है तो यूट्रस के क्रैम्प्स आते हैं, यानी कि बच्चेदानी में क्रैम्प्स आते हैं, जिसकी वजह से पेन होता है। लेकिन सिर्फ एक यही कारण नहीं है, इसके अलावा और भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि बच्चेदानी के अंदर गांठ का होना, जिसे फाइब्रॉइड बोलते हैं, या उसके अंदर कोई मांस का बढ़ जाना, जिसे सर्वाइकल पॉलिप हो सकता है, या बच्चेदानी का मुंह बहुत सिकुड़ा हुआ होता है, सर्वाइकल स्टेनोसिस इसे कहा जाता है, जिसकी वजह से जो ब्लड है उसको बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से बच्चेदानी में सिकुड़ती है और क्रैम्प्स आते हैं और पेन होता है। लेकिन ये जो चार या पांच कारण है, इसके अलावा जो सबसे कॉमन कारण है वो है एंडोमेट्रियोसिस। एंडोमेट्रियोसिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें बच्चेदानी के द्वारा जो ब्लीडिंग हो रही है वो फेलोपियन ट्यूब से, यानी कि जो नलियां हैं उनके थ्रू रिट्रोग्रेड यानी कि पीछे की तरफ जाती है और बच्चेदानी के पीछे पेट के अंदर ब्लड जमा हो जाता है। और ये जो जमा हुआ ब्लड है इसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स बनते हैं जो कि दर्द का कारण बनते हैं। तो यदि आपको पीरियड्स के दौरान इतना ज़्यादा पेन है कि आपको गोली लेने की ज़रूरत पड़ रही है, या आपको इंजेक्शन लगवाना पड़ रहा है, या फिर आपको गोली और इंजेक्शन लेने के बाद में भी दर्द में आराम नहीं आ रहा है, तो ये एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है। या फिर इनमें से जो हमने कारण आपको बताए कि फाइब्रॉइड हो सकता है, पॉलिप हो सकता है, इसके अलावा प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम हो सकता है या सर्वाइकल स्टेनोसिस हो सकता है, तो इनमें से कोई भी कारण आपको हो सकता है। तो इसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाके सलाह लेनी पड़ेगी, एडवाइस लेनी पड़ेगी कि आपको आगे क्या करना चाहिए। जब भी आपको इस तरीके का कोई प्रॉब्लम हो तो आप डॉक्टर से मिलते हैं तो डॉक्टर आपको एक सोनोग्राफी ज़रूर एडवाइस करता है। सोनोग्राफी जो पेट के ऊपर से की जाती है, जिसको ट्रांस एब्डोमिनल सोनोग्राफी करते हैं, या फिर बच्चेदानी के रास्ते से जो कि वजाइना से की जाती है, उसको ट्रांस वेजाइनल सोनोग्राफी कहते हैं। दोनों में से कोई भी सोनोग्राफी आप करवा सकते हैं, बट हमारी राय है कि आप ट्रांस वेजाइनल सोनोग्राफी को प्रेफरेंस दें। वो उसका क्वालिटी एमआरआई के बराबर होता है, यानी उसका डायग्नोसिस बहुत बेहतर होता है बजाय एब्डोमिनल सोनोग्राफी के। जब आप ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी करवाएंगे तो आपका डायग्नोसिस बन के आता है कि आपको कोई फाइब्रॉइड, पॉलिप, स्टेनोसिस या एंडोमेट्रियोसिस तो नहीं है।
एंडोमेट्रियोसिस में बच्चेदानी के दोनों तरफ जो ओवरीज होती है उनके अंदर भी गांठ हो सकती है, जिसकी वजह से भी पेट में दर्द या पीरियड्स के दौरान दर्द होता है। तो डॉक्टर के सलाह के बाद जब आपका डायग्नोसिस बन जाए तो उसके आगे फिर हमें डिस्कशन लेना होता है कि अब इसका इलाज क्या किया जाए। जो भी इलाज आपको डॉक्टर सजेस्ट करते हैं जनरली वो आपके कारण के अकॉर्डिंगली होता है कि यदि आपको फाइब्रॉइड है तो उसको निकलवाना पड़ता है, पॉलिप है तो भी उसको निकलवाना पड़ता है, अगर ओवेरियन सिस्ट या ओवेरियन एंडोमेट्रियोमा है तो उसका इलाज भी ऑपरेशन ही है। तो ये जो ऐसे कोई कारण है कि कोई गांठ, सिस्ट या और कोई प्रॉब्लम है जो मांस बढ़ना, तो उसका ऑपरेशन के द्वारा इलाज होता है जो कि दूरबीन से किया जा सकता है या हाथ वाली सर्जरी भी कराई जाती है। लेकिन सलाह ये रहती है कि आप दूरबीन वाला ऑपरेशन करवाएं, जिसमें कि बिना चीर फाड़ के आपको जल्दी अस्पताल से छुट्टी हो जाती है और बिना दर्द के आपका ऑपरेशन हो जाता है। अगर आपको ऐसा कोई कारण नहीं है जिसमें कि ऑपरेशन की ज़रूरत है तो आपको प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम हो सकता है, यानी कि हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है। तो हार्मोनल जब इम्बैलेंस होता है तो 21 दिन वाली जो हार्मोनल गोलियां होती है वो लेने की सलाह दी जाती है, जिससे कि ऑटोमेटिकली अंडे का बनना बंद होता है, केमिकल का जो बैलेंस है बिगड़ा है वो बैलेंस हो जाता है और आपको क्रैम्प्स आने बंद हो जाते हैं, ब्लीडिंग भी नॉर्मल होती है। और उसका एडिशनल बेनिफिट होता है कि आपको मुंह पे एक्नीज वगैरह या और किसी तरीके की कई सारी प्रॉब्लम से निजात मिल जाती है। उनका बेनिफिट हमने एक हमारे पहले वीडियो में किया हुआ है, तो आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक देख सकते हैं और आप उस वीडियो को गो थ्रू कर सकते हैं। अगर अब आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम सामने आता है कि डॉक्टर ने बोला आपको एंडोमेट्रियोसिस है, तो एंडोमेट्रियोसिस एक ऐसी बीमारी है कि जो कैंसर तो नहीं है बट कैंसर से कम भी नहीं है। इसमें बच्चेदानी के पीछे, आंतों पर, ओवरीज पर, पेशाब की थैली पे, सब जगह महीने का ब्लड इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से जब भी महीना आता है तो वहाँ भी ब्लीडिंग स्टार्ट होती है और ब्लड इकट्ठा हो के चॉकलेट जैसा बन जाता है, जो चॉकलेट सिस्ट का रूप ले लेता है या चॉकलेट ट्यूमर बन जाता है। ये भी हमने एक हमारे पुराने वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है कि ओवरी के अंदर जो चॉकलेट सिस्ट होती है वो क्या होती है, उसको भी आप डिस्क्रिप्शन लिंक में देख सकते हैं और उसके बारे में पूर्णतया जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि आप घर पर ऐसे क्या मेजर्स यूज़ कर सकते हैं कि जिससे आपको पीरियड्स में होने वाले दर्द से राहत मिले। तो इसके लिए आप हीट पैड इस्तेमाल कर सकते हैं, हॉट वाटर बाथ यूज़ कर सकते हैं और अपने खाने के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे कि एंटीऑक्सीडेंट्स हों, यानी कि अच्छे ताज़ा फल आप ले सकते हैं, सलाद ले सकते हैं, दही और छाछ को आप ऐड कर सकते हैं और पानी खूब सारा पिए जिससे कि बॉडी के जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो बाहर क्लियर हो जाएँ।
और इसके अलावा कुछ मल्टीविटामिन गोलियां होती हैं जैसे vitamin B one, B six, ये ओमेगा फैटी एसिड वाले कैप्सूल्स, ये आपको पीरियड्स के द, होने वाले दर्द में फ़ायदा ज़रूर देते हैं। और बहुत ज़्यादा दर्द है तो आप कुछ गोली भी ले सकते हैं कि जो इन मेजर्स से भी आपको फ़ायदा नहीं कर रही, तो सिंपल पेन किलर जो मार्केट में अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। लेकिन अगर पेन किलर लेने की ज़रूरत पड़ती है तो दैट मीन्स कि देयर इज़ सम प्रॉब्लम, तो उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए। अपनी डाइट के अलावा आप एक्सरसाइज भी ऐड ऑन कर सकती हैं, योगा आप कर सकती हैं। कुछ स्पेसिफिक योगा के आसन होते हैं जिससे कि पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द से आराम मिलता है, तो आप किसी योगा स्पेशलिस्ट से भी आप मिल सकते हैं और उनसे आसन सीख सकते हैं। तो इस तरीके से इस वीडियो में आपने जाना कि इसके कारण क्या हैं पीरियड्स में होने वाले दर्द के, उसके जांच में आप सोनोग्राफी आप करवा सकते हैं और उसके इलाज के लिए आपको सिंपल मेडिसिन्स भी काम करती है कि जो सिंपल पेन किलर्स होती हैं। इसके अलावा 21 दिन वाली ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी काम करती हैं। और कोई ऐसा कारण है जैसे कि गांठ है, सिस्ट है, पॉलिप है, तो उसका ऑपरेशन भी करवाना पड़ सकता है। तो डायग्नोसिस डॉक्टर की सलाह से बनता है, डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और उनकी जो सलाह है उस पर आप ध्यान ज़रूर दीजिए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। अगले वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल लाइक नहीं किया है तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आइकन बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। फिर मिलेंगे। Thank you so much.